हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बनाएँगे kachche aam ka kucha, जिसके लिए मैंने दस कच्चे आम लिए हैं। अब इसे धोकर, छीलकर पतले पतले पीसेस में काट लेंगे। ये देखिए, इसे मैंने अच्छे से पतले पतले पीसेस में काट लिया है। ये मिक्सी में आसानी से चल जाएगा। हमें थोड़ा थोड़ा कर कर मिक्सी में चलाना है। ध्यान रखें कि ज़्यादा ना चलाएँ, वरना ये पेस्ट हो जाएगा। आप चाहें तो इसे सिलवट पर भी हल्का हल्का कूच सकते हैं या कद्दूकस भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से मैंने पीस लिया है इसे। अब इसके मसाले में हमने लिया है दो चम्मच sarso powder, आधा चम्मच jeera powder, एक चम्मच dhaniya powder. इसे हम भूज लेंगे। mirch powder, ajwain, mangrail, haldi, namak, सरसों का तेल। एक पैन मैंने गर्म होने के लिए रखा है। अब इसमें हम सारे मसालों को डालेंगे। अगर आप खड़े मसाले यूज़ कर रहे हैं तो आप पहले उसे भूज लीजिए, फिर पीस लीजिए। अब इसे चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना। इसकी खुशबू से ये पता चल जाता है कि ये भुजा चुका है। ये भुजा चुका है। अब इसमें लास्ट में अजवाइन mangrail, इसे भी अच्छे से मिला लें। अब गैस बंद कर देंगे। अब हम इसमें इसमें सारे मसालों को डाल लेंगे हम। namak, haldi, mirch powder, बाकी मसाले। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। एक कप के हिसाब से सरसों का तेल इसे मिला लें। आप नमक मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, आपको कितना तीखा पसंद है। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ये।
आम के मौसम में आप ज़रूर बनाएँ एक बार आम का कूचा। ये देखिए हमारा आम का कूचा रेडी है। अब इसे चार पाँच दिन के लिए धूप में रख दीजिए, फिर कांच की बर्नी में पैक कर लीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.